अच्छा, जो पीएमएस है एक्चुअली जो हमारा सिंध गवर्नमेंट का एक किस्म से एग्जीक्यूटिव टॉप लेवल का एग्ज़ाम है, बेसिकली थ्री स्टेजेस में डिवाइडेड है। फर्स्ट स्क्रीनिंग होती है, फिर रिटन एग्ज़ाम है, फिर इंटरव्यू है। स्क्रीन बेसिक स्क्रीनिंग बेसिकली हमारा जो एमसीक्यूज़ बेस्ड पेपर होता है वो जो मैंने मोस्टली डिफरेंट सोर्सेज से प्रिपेयर किया था। फॉर एग्जांपल आप इंटरनेट पे सोर्सेज देख लें, पाक एमसीक्यूज़ है, इंडियन वेबसाइट्स हैं, इंडिया बिज, आपको वहाँ पे डिफरेंट सब्जेक्ट्स के डिफरेंट बेशुमार एमसीक्यूज़ मिल जाएंगे। उसके अलावा आप गूगल यूज़ कर सकते हैं फॉर डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स। आप कुछ अच्छे बुक ख़रीद लें, कोई भी बुक हो सकता है, बट उस उस बुक में जो है आपका जो मटेरियल हो वो रेलेवेंट होना चाहिए। बिसाइड्स आपकी जो अर्ली एजुकेशन है, जो आपने यूनिवर्सिटी में पढ़ा है, जो आपकी रीडिंग हैबिट्स हैं, अगर आप कोई नॉवल पढ़ रहे हो, डॉन न्यूज़पेपर पढ़ रहे हो, मैगज़ीन पढ़ रहे हो, ये सारी चीज़ें आपको काम आने वाली है। ऐसा नहीं है कि अगर आप यूनिवर्सिटी में से आपने सिविल इंजीनियरिंग की है, इलेक्ट्रिकल की है, मेडिकल की है, ये सारी फील्ड्स आपको अल्टीमेटली कहीं ना कहीं आपकी प्रिपरेशन में काम आने वाली हैं। वंस आप स्क्रीनिंग क्लियर कर लेते हैं, जिसका मिनिमम थ्रेशोल्ड फिफ्टी परसेंट है, हमारा रिटन है सीसी का, हम उस पर आ जाते हैं। तो उसमें छः कंपलसरी सब्जेक्ट्स हैं, फोर ऑप्शनल सब्जेक्ट हैं। कंपलसरी जैसे एसे हो गया, प्रेसी हो गया, करंट अफेयर्स और पाकिस्तान अफेयर्स का पेपर हो गया, जनरल साइंस हो गया, सिंधी हो गया आपका, और इस्लामियात या कंपैरेटिव स्टडी और मेजर रिलीजन्स हो गया। उसके अलावा जो मेरे चार ऑप्शनल्स थे, जिसमें आईआर हो गया, इन्वायरमेंटल साइंसेज हो गया और टाउन प्लानिंग हो गया। तो ऐसे जो है मैं ये बोलूँगा कि reading and practice make the man perfect. जितनी रीडिंग आपसे हो सके, डिफरेंट न्यूज़पेपर्स हैं, मैगजीन्स हैं, ऑनलाइन रिसर्च पेपर्स हैं, नॉवेल्स हैं, आप उतनी करें। जैसे जैसे आपकी नॉलेज बढ़ेगी, जो आप फिर लिखेंगे ना तो उसमें आप कॉन्फिडेंटली लिखेंगे। एक कॉन्फिडेंस आ जाता है जब जब आपके पास बेशुमार नॉलेज होती है, जब आप लिखने बैठ जाते हैं तो आपके पास डिफरेंट आइडियाज़ खुद ब खुद जहन में आते जाते हैं कि हमें ये लिखना है। तो इससे क्या हो जाता है कि आपकी जो राइटिंग नॉलेज बेस है वो काफ़ी बढ़ जाता है। इसके अलावा प्रैक्टिस करें, डेली पैराग्राफ राइटिंग हो गई, आउटलाइन मेकिंग हो गई, उनकी आप इवेल्युएशन करवाएं। साथ साथ जो ग्रामर की एक अच्छी सी बुक ले लें, उसमें आप ग्रामेट ग्रामेटिकल जो एरर्स हैं आपके उनको इवेल्युएट करें, अपने टेंसेस अच्छे करें, आपके जो पार्ट्स ऑफ स्पीच हैं उनको अच्छे करें। तो एक मतलब एक कंटिन्यूअस प्रोसेस है, आप रीड भी करते रहें, आप राइट भी करते रहें। तो आ, आ, ये एक आ, हर बंदे के अपने एजुकेशन बैकग्राउंड पे डिपेंड करता है। फॉर एग्जांपल अगर मुझे चार महीने लगते हैं तो किसी को दो भी लग सकते हैं, किसी को एक साल भी लग सकता है। तो आप इसको कंसिस्टेंटली मतलब एक अपनी प्रैक्टिस बनानी है। Once you are able to crack it, आपको खुद ब खुद समझ आ जाएगा कि मतलब मैंने जो मेरी जो सारी स्किल्स हैं इसमें पॉलिश हो गई हैं। उसके बाद आपकी प्रेसी है जिसमें आपको प्रेसी हो गई, वोकैब हो गई, आपकी सेंटेंस करेक्शन हो गई, ट्रांसलेशन हो गई, उनकी प्रैक्टिस करते आना है। जैसे जैसे आप ऐसे की प्रैक्टिस करेंगे, प्रेसी एंड कंपोजिशन की भी आपकी काफ़ी जो प्रैक्टिस है वो हो जाती है। करंट एंड पाकिस्तान अफेयर्स के लिए मैं ये कहूँगा कि डॉन न्यूज़पेपर या कोई भी अच्छा न्यूज़पेपर है आप उसको फॉलो करें। आ, आपकी जो रिकमेंडेड बुक्स हैं बाय एफ पी एस सी आप उनको पढ़ें, ऑथेंटिक सोर्सेज को पढ़ें, रिसर्च पेपर्स को फॉलो करें, डिफरेंट जो आपकी थिंक टैंक्स हैं, डिफरेंट जो पेपर पब्लिश हुए हैं फॉर बाय डिफरेंट फॉरम्स, उनको पढ़ें और अपनी एनालिटिकल स्किल्स को इम्प्रूव करें। आप चैट जीपीटी भी यूज़ कर सकते हैं, आप यूट्यूब भी यूज़ कर सकते हैं as different sources for the preparation. General science and ability comparatively आसान सब्जेक्ट है, उसके लिए आप कोई भी ऑथेंटिक बुक ले लें, चैट जीपीटी यूज़ कर लें, टॉपिक वाइज आप टॉपिक्स को कवर करते जाएं। इस्लामियात के हवाले से ये बोलूँगा, बीइंग अ नॉन मुस्लिम मैंने कंपैरेटिव स्टडी ऑफ मेजर रिलीजन्स लिया था जिसमें मेरे अराउंड 88 स्कोर आया था। तो उसमें आपको पांच रिलीजन्स पढ़ने पड़ेंगे, हिंदुइज़्म हो गया, बुद्धिज़्म हो गया, इस्लाम हो गया, जुदाइज़्म हो गया और क्रिश्चियनिटी हो गया। वो काफ़ी अच्छा सब्जेक्ट है जिसमें मतलब आपको फाइव डिफरेंट रिलीजन्स का ओवरव्यू हो जाता है, उनकी टीचिंग्स हैं, वो आपको पर्सनल लेवल पे भी मतलब बहुत काम आएगा। एक इंटरफेथ हार्मनी क्रिएट हो जाती है जब आप समझते हैं कि दूसरा रिलीजन जो है वो क्या सोचता है, वो इस दुनिया को, लोगों को, ह्यूमैनिटी को, जुडिशल मैटर्स को, डे टू डे मैटर्स को किस लेंस से देखता है, वो आपकी एक पर्सनल डेवलपमेंट भी हो जाती है और इससे आपकी एक प्रोफेशनल डेवलपमेंट भी हो जाती है जिसमें आप पेपर्स में अच्छे मार्क्स ले सकते हैं। उसके बाद आ, आ जाते हैं इंटरनेशनल रिलेशंस में। इंटरनेशनल रिलेशंस भी काफ़ी अच्छा सब्जेक्ट है जिसको हम दो पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, I R one and I R two. I R one mostly आपका थ्योरेटिकल है, I R to आपका प्रैक्टिकल है। I R one की जो भी आपकी थ्योरीज होती हैं वो आपको I R to में अप्लाई करनी होती हैं। I R के लिए मैं ये सजेस्ट करूँगा कि जो भी ऑथेंटिक रिकमेंडेड बुक्स हैं आप वो पढ़ें। उसके अलावा मैगजीन्स हैं, दी इकोनॉमिस्ट हो गई, फॉरेन अफेयर्स हो गई, जे डब्ल्यू टी हो गई और डिफरेंट मतलब जो रेप्यूटेबल रिसर्च पेपर्स हैं, पाइड के हो गए, एन पी यू के हो गए, आप उनको रेफ़र करें। वंस आपका I R one complete हो जाता है तो आप I R to पे शिफ्ट हो जाएं। करंट अफेयर्स और I R to को आपको साथ लेके चलना है। जो भी आपके डे टू डे आपके national, provincial, international, regional issues हैं, आप उनको पहले पढ़ें, उनका हिस्टोरिकल ओवरव्यू लें, उनका करंट सिनेरियो में देखें क्या इंपॉर्टेंस है, फिर उनकी जो I R की थ्योरीज हैं आप उन पे अप्लाई करें।
इन केस आपको समझ नहीं आता कि थ्योरीज को कैसे अप्लाई करना है, आप चैट जीपीटी यूज़ कर सकते हैं। आप फॉर एग्जांपल लिखें यूक्रेन रशिया वॉर और उस पर आप लिखें apply the different theories of IR, तो आपको एक मतलब एक एक सिंपल सा आ, वो एक आंसर बना के दे देगा कि रियलिज्म उस टॉपिक के बारे में क्या सोचता है, लिबरलिज्म क्या सोचता है, फेमिनिज्म क्या सोचती है, कंस्ट्रक्टिविज्म कैसे सोचते हैं। तो आपकी जो अंडरस्टैंडिंग है over the time different topics पे ऐसे बनती जाएगी। इन्वायरमेंटल साइंस पे आ जाते हैं। इन्वायरमेंटल साइंस एक अच्छा सब्जेक्ट है और एक इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है considering the ongoing climate change and global warming issues. आप ये आपके करंट अफेयर्स में भी आ जाता है, जनरल साइंस एंड एबिलिटी में भी आ जाता है, पाकिस्तान अफेयर्स में भी आ जाता है। फॉर एग्जांपल देख लें 2022 की फ्लड्स है, वो एक पाकिस्तान अफेयर्स का भी टॉपिक था, करंट अफेयर्स का भी टॉपिक था और इन्वायरमेंटल साइंसेस का भी टॉपिक है। तो ये एक मतलब ओवरलैपिंग सब्जेक्ट है, आसान सब्जेक्ट है और इसमें स्कोर करना मतलब काफ़ी आसान है। इसमें मेरे जो स्कोर था सीसी 2020 में 84 आया था। इसके अलावा टाउन प्लानिंग है, जैसे town planning and urban management मैंने इसलिए लिया था क्योंकि during my bachelors in civil engineering मैंने एक दफ़ा इस इस सब्जेक्ट को पढ़ा था। ये मतलब हमारे मॉड्यूल का पार्ट था। तो हालांकि जब मैंने इसको ऑप्ट किया था वो सिर्फ 10 परसेंट की आ, जो है रेजेम्बलेंस थी, बाकी ये पूरा सब्जेक्ट मतलब डिफरेंट है। ये काफ़ी हद तक एडमिनिस्ट्रेटिव साइड है, टाउन्स को कैसे डेवलप किया जाए, अर्बन डेवलपमेंट कैसे होती है, क्या पॉलिसीज़ है, इकोनॉमिक्स का क्या रोल है, पॉलिसी मेकर्स का क्या रोल है, मतलब काफ़ी अच्छा सब्जेक्ट है, टेक्निकल सब्जेक्ट है। इसके लिए जो सोर्सेज हैं मैं फिर से वही कहूँगा, रिकमेंडेड बुक्स हो गई, रिसर्च पेपर्स आप एनईडी यूनिवर्सिटी के यूज़ कर सकते हैं, मेहरान यूनिवर्सिटी के यूज़ कर सकते हैं, पंजाब में एक अर्बन यूनिट वाले पेपर्स पब्लिश करते हैं, पाइड वाले हैं, ये सब पेपर्स पब्लिश करते हैं। पेपर्स से ये होगा जो आपके पेपर्स पब्लिश्ड हैं वो रिसर्च बेस्ड होते हैं, जो ऑथेंटिक पाकिस्तान में इश्यूज चल रहे हैं मतलब इन सब्जेक्ट से रिलेटेड आपको रेलेवेंट डेटा मिल जाती है, ऑथेंटिक रेफरेंसेस मिल जाती है। जब आप वो पेपर में यूज़ करेंगे तो एक जो इम्प्रेशन होता है ऑन the checker वो अच्छा बन जाता है कि ये बंदा मतलब आ, पढ़ के आया है, कुछ पढ़ के आया है। नहीं तो मसला ये हो जाता है हम ऐसे ही वेग लिखते जाते हैं, जनरलाइज स्टेटमेंट्स देते जाते हैं जो सब लिखेंगे। अगर आप फैक्ट्स और फिगर्स और वो भी updated with a reference from a reputable research paper देंगे तो एक इंप्रेशन बन जाता है, आपका पेपर स्टैंड आउट हो जाता है। तो इससे ये होता है कि आपका स्कोर अच्छा हो जाता है। जैसे सीसी 2020 में मेरा टाउन प्लानिंग में 84 स्कोर था। आ, तो मेरे हिसाब से यही प्रिपरेशन करनी चाहिए।